आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार साथ सो साल पुराना है यह मंदर बेलपत्रों के जंगल से निकला था यहां शिवलिंग 40 दिनों तक यहां पूजा करने से पूरी होती है मुराद यहां का खाश आकर्शन है शिव कशंगार वैसे तो भारत में शिव जी के बारा जोती लिंग है लेकिन ताज नगरी आगरा में भवान महादेव का एक मंदिर है जो की काफी मशूर है ताज नगरी को शिव जी का विशेश आशिरवाद प्राप्त है आगरा के चारों कोने पर भवान महादेव के चार प्राशिंतम मंदिर है जिनमें से एक बलकेश्वर मंदिर है बलकेश्वर मंदिर 700 साल पुराना है तैसल आगरा में यमुना के किनारे जिस जगें ये मंदिर है वहाँ पर पहले बेलपत्र के जंगल हुआ होते थे जब इन जंगलों को साफ किया गया तो यहां भगवान महादेव की पिंड़ी निकली थी उस समय इसे बेलपत्र के जंगल के कारण बिलकेश्वर नाथ कहा जाता था मगर समय बदनली के साथ इसका नाम बलकेश्वर हो गया हाला कि मंदिर में अभी भी इसका नाम बिलकेश्वर नाथ ही लिखा है सावन के महीने में बलकेश्वर महादेव मंदिर पर भव मेला लगाया जाता है पूरे महीने यहां पर भक्तों की भारी भीड़ होती है सुबे से ही शिवालियों में शिवभक्तों की भीड उमरने लगती है सावन में बलकेश्वर मंदिर को दुल्धन की तरह सजाया जाता है और आर्टी में शहर के तमाम शिवभक्त शामिल होते है दरसल बलकेश्वर मंदिर का खाश आकर्चक है यहां शिवलिंग को चंदन और केसर से सजाया जाता है और भक्तों को इसी का यहां प्रशाद दिया जाता है तो वहीं शिवरात्री के तवहार पर शिवलिंग को रुद्राक्ष से सजाया जाता है मानता ये भी है कि अगर कोई भक्त लगतार 40 दिन मंदिर में दर्शन और पूजन करता है तो उसकी सबी मनो कामनाई पूरी हो जाती है यही कारण है कि दूर दूर से लोग इस मंदिर में भगवान महादेव के दर्शन करने के लिए आते है भक्त घंटो लाइन में लगकर भगवान बलकेश्वर के दर्शन करते हैं इसके पास में यमुना का तठ है जो देखने में बेहत मनमोहग लगता है शिवजी अपने भक्तों की सभी मुराद पूरी करते हैं और इनकी पूजा करने से मन की सारे मुरादे पूरी होती है आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार